हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं compound microscope और देखेंगे इसका derivation. तो चलिए शुरू करते हैं और इससे पहले समझ लेते हैं कि एक्चुअली compound microscope होता क्या है। तो देखिए, ये एक डिवाइस होता है which is use to see very minute particles. Minute particles मतलब जो भी बहुत छोटे होते हैं जिसे हम खुली आंखों से नहीं देख सकते। जैसे कि अगर हमें बोले कोई ब्लड सेल देखने के तो हम नहीं देख सकते खुली आंखों से, ठीक है। ब्लड सेल हो गया, उसमें वाइट ब्लड सेल्स आते हैं, जो भी आरबीसी ये सब आता है, हम नहीं देख सकते खुली आंखों से, but by using compound microscope हमें अच्छे से दिखाई दे जाता है, ठीक है। तो चलिए समझते हैं इसका derivation अब, ठीक है। तो देखो, इसका derivation के लिए ना आपको सबसे पहले रे डायग्राम आपको ड्रॉ करने आना चाहिए, और अगर आपने रे डायग्राम को अच्छे से ड्रॉ कर लिया तो आपका सारा खेल तो इसी से हो गया, ठीक है। जो भी आपका रे डायग्राम है मेन वही है, ठीक है। तो इसके लिए एक प्रिंसिपल एक्सिस लेते हैं, ठीक है, और उस पर एक छोटा सा लेंस रखते हैं और इसको बोलते हैं ऑब्जेक्टिव लेंस। क्यों? क्योंकि इसी के पास हम कोई ऑब्जेक्ट को रखेंगे, यानी कि सैंपल को रखेंगे जिसे हम ऑब्जर्व करने वाले हैं, ठीक है, इसके पास रहता है। और दूसरा होता है बड़ा सा लेंस जिसको बोलते हैं आई पीस, मतलब हमारी आँख इधर होती है, मतलब जहाँ से हम इसको देखते हैं, ठीक है, हमारी आँख के करीब ये वाला लेंस होता है और हमसे दूर ये होता है, ठीक है। जैसे compound microscope होता है उसमें एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है ना, तो आप जो एडजस्ट भी करते हो तो ऊपर जो होता है इसे उसको आई पीस बोलते हैं, ठीक है। तो आई पीस में ये वाला लेंस होता है बड़ा वाला, नीचे होता है छोटा सा लेंस जिसको आप एडजस्ट करते हो घुमाकर, ठीक है। जैसे पंद्रह सौ गुना तीन हज़ार गुना जो भी एडजस्ट करते हो ना, वो ये वाला होता है एडजस्ट ऑब्जेक्टिव लेंस, ठीक है, क्योंकि ये ऑब्जेक्ट के पास होता है इसलिए इसको बोलते हैं ऑब्जेक्टिव लेंस। देखिए ये जो ऑब्जेक्टिव लेंस है इसका दो फोकस है, एक फोकस ये है और एक फोकस ये है। यहाँ पे हमने ऑब्जेक्ट को रखा है, ठीक है, और जब लेंस से यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट से रे निकलेगी, ठीक है, इमेज बनाने के लिए दो रे इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो यहाँ से रे निकाला, ठीक है, और फोकस ही पास हुआ है, ठीक है, जो कि यहाँ पे गया है, और दूसरा गया है ऑप्टिकल सेंटर से, थोड़ा सा ये डिस्प्लेस बन गया है तो ऑप्टिकल सेंटर से पास करेगा, जाके यहाँ पे कट कर रहा है, मतलब जो इमेज बनेगा कुछ इस तरह से यहाँ बनेगा। इसका नाम ए बी था तो यहाँ पे इमेज का नाम ए डैश बी डैश हमने रख दिया, ठीक है। अब दूसरी चीज़ क्या है कि ये जो हमने लेंस रखा है, इस बात को हमेशा ध्यान रखना। आपने देखा होगा लैब में भी एडजस्ट करते हो, है ना, आई पीस को एडजस्ट क्यों करते हो, इसलिए किया जाता है ताकि जो ये इमेज जो बन रहा है, इससे इमेज जो बना है वो इसके फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में आ जाए। इसका फोकस ये है, ठीक है, ये जो आई पीस है इसका फोकस ये है, ठीक है, और ऑप्टिकल सेंटर ये है, तो इसके बीच में कहीं ना कहीं इसका इमेज बन रहा है इस लेंस की वजह से, ऑब्जेक्टिव लेंस की वजह से। और ये जो इमेज बन रहा है ये काम करेगा ऑब्जेक्ट की तरह, मतलब इसका magnification अब ये करेगा, ठीक है। जैसे इस ऑब्जेक्ट का magnification ये किया जो कि इन्वर्टेड आप देख सकते हो यहाँ पे, है ना। अब ये जो इमेज बना है तो इसका magnification ये लेंस करेगा, मतलब ये ऑब्जेक्ट की तरह काम करेगा इसके लिए, ठीक है। तो कुछ इस तरह से इसका रे डायग्राम है, ठीक है, इस तरह से गया, ठीक, और फोकस से पास करेगा, ठीक है।
डायरेक्शन ये है, फोकस से पास करेगा और एक ऑप्टिकल सेंटर से पास करेगा। आप देख सकते हो यहाँ पे डाइवर्स होते जा रहा है, ठीक है, इधर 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 तो मीट कर ही नहीं सकता, कहीं मैच ही नहीं करेगा। तो इसको हम बैकवर्ड प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। बैकवर्ड प्रोड्यूस किया तो कुछ इस तरह से यहाँ पे मिला है, ठीक है। तो ये ये जो इमेज बना है इस लेंस की वजह से बना है, और यहाँ पे ये जो इमेज था किसकी वजह से बना था, ये ऑब्जेक्टिव लेंस की वजह से। तो यहाँ पे ये काम कर रहा है as a object for this. अब कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स जैसे कि हैं, यहाँ पे देखो ये जो लेंस है, ठीक है, और ये जो ऑब्जेक्ट है, इसके बीच की दूरी को हम किससे रिप्रेजेंट करेंगे, यू से। लेकिन चूंकि ये ऑब्जेक्टिव लेंस की वजह से ये दूरी आया है, ठीक है, ऑब्जेक्टिव लेंस की वजह से ये जो ऑब्जेक्ट की दूरी है इसको यू ओ से रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है, ऑब्जेक्टिव लेंस से दूरी है, ठीक है, इस ऑब्जेक्ट की। और ये जो इमेज बना है, ठीक है, तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी क्या से रिप्रेजेंट करेंगे, इस ऑब्जेक्टिव लेंस की वजह से जो इमेज की दूरी है उसको बी ओ से रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है, यहाँ तक। यहाँ पे थोड़ा सा गड़बड़ था जो मैंने सही किया है, ठीक है। एक्चुअली देखो ये जो है अब इमेज जो बना था ऑब्जेक्टिव लेंस की वजह से, ये ऑब्जेक्ट की तरह काम करेगा इसके लिए, है ना। तो ये ऑब्जेक्ट और इसके बीच की दूरी को हम किससे रिप्रेजेंट करेंगे, यू ई से रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक यू ई हो गया, समझ आया। और यहाँ से यहाँ तक क्या था, ये वी ओ था, ठीक है, इसकी वजह इस लेंस से दूरी था ना इमेज की, लेकिन यही इमेज इसके लिए ऑब्जेक्ट की तरह काम करेगा, तो यू ई हो गया, ठीक है। और ये तो यहाँ से यहाँ तक जो फोकस आप देख ही रहे हो, तो ये किसकी वजह से फोकस है, इसका फोकस है, तो एफ ही हमने लिखा है, यानी कि आई लेंस आई पीस का फोकस है, ठीक है। और एक होता है ट्यूब लेंथ, है ना, जो दो लेंसेस होते हैं ना उसके बीच की जो दूरी होती है उसको बोलते हैं ट्यूब लेंथ, ट्यूब लेंथ है ना, इसको एल से रिप्रेजेंट करते हैं। अब हम देखते हैं magnification बाय compound microscope. तो देखो magnification जो compound microscope का हुआ तो हम क्या देखते हैं, ओवरऑल magnification क्या आया है ना compound microscope से। तो जो ओवरऑल magnification इसको हमने रिप्रेजेंट किया है एम एम, मतलब magnification बाय द microscope, ठीक है, is equal to height of final image. Height of final image हमारे पास ये बना है ना, फाइनल इमेज यही ना है हमारे पास, अपॉन हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट जो ये था, ठीक है, हमने लिख दिया। तो फाइनल इमेज का जो है हाइट उसको किससे रिप्रेजेंट किया गया है, A double dash B double dash, जो कि मैंने लिखा है, ठीक है, अपॉन हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट जो कि ए बी है, लिख दिया, ठीक है। अब आगे देखो, इसमें कुछ अब करना नहीं है, ये भी ध्यान दो थोड़ा सा कि जो इमेज बना था इस लेंस की वजह से, ऑब्जेक्टिव लेंस की वजह से, वो क्या था, ए डैश बी डैश, ठीक है। तो अब इसको हम छोड़ तो नहीं सकते, दो हमने लिया है, ठीक है, जो फाइनल इमेज बना था, जो ऑब्जेक्ट लिया था, दोनों ले लिया। फिर फाइनली इसको भी रिलेट करते हैं। तो देखो ये जो है ये वाला हमने लिखा है, ठीक है, ये वाला है, ये वाला, ठीक है, ये ये है, ये ये है, ठीक है।
और ये ये दोनों तो सेम ही लग रहा है। हाँ बिल्कुल सही बात, हमने मल्टीप्लाई और डिवाइड किया है, सेम नंबर से मल्टी सेम चीज़ से मल्टीप्लाई और डिवाइड करने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बिल्कुल सही बात है, ठीक है, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। और इस तरह से करने का मेन वजह है क्योंकि ये A double dash B double dash upon A dash B dash है, तो ये क्या है, ये फाइनल इमेज है अपॉन ये जो इमेज बना था ऑब्जेक्टिव लेंस की वजह से, ये तो ऑब्जेक्ट की तरह काम कर रहा था, है ना। देखो थोड़ा सा ध्यान दो, ये जो है फाइनल इमेज अपॉन ये वाला, ये तो ऑब्जेक्ट की तरह काम करेगा ना इस लेंस के लिए, इस लेंस की वजह से जो बन रहा है हमारा magnification आ रहा है दिस अपॉन दिस, है ना, तो ये height of image upon height of object हो गया इस लेंस की वजह से लिए, है ना, वही मैंने यहाँ पे लिखा है, ठीक है, कुछ इस तरह से आया है। तो ये magnification किसकी वजह से आया है, आई लेंस की वजह से, या फिर आई पीस बोलो, ठीक है। और A dash B dash upon A B, मतलब ये जो इमेज है अपॉन ए बी जो ऑब्जेक्ट है, this upon this, height of image upon height of object इस लेंस के लिए, तो ये इस लेंस के लिए है तो कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, एम ओ magnification वो किसकी वजह से आया था, ऑब्जेक्टिव लेंस की वजह से, जो कि हमारा कॉमन इक्वेशन बन चुका है, ठीक है। अब देखते हैं कि जब ऑब्जेक्ट जो होता है फाइनल इमेज जो बनता है और वो कहाँ रहता है, डिस्टिंक्ट पॉइंट पे, जैसे कि डिस्टिंक्ट पॉइंट मतलब जिसे हम मतलब 25 सेंटीमीटर जो होता है, जिसे हम आराम से देख सकते हैं। तो देखो ये लेंस से इसकी बीच की दूरी जो होगी ना उसको डी बोलेंगे हम यहाँ पे, ठीक है, क्या बोलेंगे, डी बोलेंगे, डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट है ना, ये डिस्टिंक्ट इमेज बना है इसलिए डी बोलेंगे इसको, ठीक है। तो देखो अब हमें पता है कि जो एंगुलर magnification होता है, ये आपको अगर simple microscope पढ़ा तो वहाँ पे देखे हमने, ठीक है। तो simple microscope में हमने देखा था कि जो एंगुलर magnification होता है वो होता है one upon D, one plus D upon F E. यहाँ पे एफ होता है एक्चुअली, तो यहाँ पे ई हमने क्यों लिया है, क्योंकि ये फोकस किसका है, आई लेंस का है, ठीक है। और हमें ये भी पता है कि एम ओ इक्वल टू क्या होता है, एक्चुअली हमें लीनियर magnification पता है ना, एम इज इक्वल टू क्या होता है, वी अपॉन यू. तो यहाँ पे magnification किसकी वजह से हो रहा है, ऑब्जेक्टिव लेंस की वजह से, तो वी नॉट अपॉन यू करेंगे, यू नॉट है ना, सॉरी यू ओ, ये V naught upon U, V O भाई और नॉट बोल रहा हूँ, V O upon U O है ना, तो मैंने लिखा है। और फाइनली इसको पुट करेंगे इक्वेशन में, तो कुछ इस तरह से पुट करने पर फाइनली ये रिजल्ट आता है हमारे पास। और केस दो हमारे पास ये भी है, देखो यहाँ पे रिजल्ट भूलना मत, एम एम जो magnification आया भी ओ अपॉन यू ओ आया है into one plus D upon F E है, ठीक है, वन यहाँ पे आया है और इसमें वन नहीं आएगा। जैसे कि देखो ये तो कॉमन है, ठीक है। एंगुलर magnification जो होता है जब ऑब्जेक्ट बहुत दूर रहता है इन्फिनिटी पे, ठीक है, तो वो होता है डी अपॉन एफ ई। इसमें क्या था, one plus one plus D upon F E, इसमें था डी अपॉन एफ ई, ठीक है, सिंपल। और यहाँ पे एम ओ तो वही रहेगा कॉमन, ठीक है।
V O upon U O, ठीक है। तो हमने लिख दिया है। तो जो ओवरऑल magnification होगा वो क्या होगा, इक्वेशन में वैल्यू पुट करेंगे इस दोनों का, ठीक है। तो एम ई इक्वल टू आ गया D F D upon F E, ठीक है, और M O equal to V O upon U O, ठीक है। तो finally M M is equal to हो गया हमारे पास, इस तरह से लिख दिया सजा कर, ठीक है। तो ये था आपके पास compound microscope का derivation. होप आपको समझ में आया होगा, और अगर थोड़ा सा भी डिफिकल्टी लगा हो तो एक बार प्रैक्टिस करना, बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। क्योंकि इसमें मैंने एक लेंस जो होता है ना एंगल वाला, एंगल वाला और ज़्यादा डिफ़िकल्ट होता है, ठीक है, जो कंपेयर करके करते हैं, तो वो मैंने स्किप किया यहाँ पे, थोड़ा सिंप्लीफाई करने की कोशिश की है। होप आपको समझ आया होगा।